Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, मैं suresh Kumar और आप देख रहे हैं Bharticonstructionline चैनल। दोस्तों फाइनली आज हमने जो spirit level है लेज़र लाइट, वो हमने आज से 10 दिन पहले Amazon पे ऑर्डर किया था, तो ये फाइनली हमको मिल चुका है और आज करते हैं इसकी Unboxing और आपको बताते हैं कि इसकी क्या रेट है और ये किस प्रकार से ये काम करती है, क्या इसके फीचर्स है। तो पूरी डिटेल आपको ये बताते हैं। वीडियो को आप लास्ट एंड तक ज़रूर देखिए, तभी आपको ये समझ में आएगा ये कैसे काम करती है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बता दूं कि यदि आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, ताकि आने वाली हमारी जो भी लेटेस्ट वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पे मिलती रहे। चलिए दोस्तों, ये देखिए, ये मेरा नाम suresh Kumar के नाम से ये मैंने ऑर्डर किया था। ये नीचे एड्रेस है और आपको भी जब इसको बाय करना रहेगा तो आपको सेम एड्रेस आपका और आपका नाम, और आप ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। बाय करने के लिए आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, तो वहाँ से आप क्लिक करके डायरेक्ट Amazon की साइट पे जाके आप ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड जो भी आप यूज़ करते हैं, या फिर आप जो यूपीआई यूज़ करते हैं, पेटीएम वगैरह, किसी से भी आप जो भी आप मेथड आप यूज़ करते हो उससे बाय कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हुए आप इसको ओपन करते हैं। तो दोस्तों हालांकि ये मैंने 10-15 दिन पहले ही ऑर्डर किया था और 2-3 दिन मैंने इसको साइड पे यूज़ भी किया है, ताकि मैं आपको इसकी जो सब इसकी क्वालिटी है वो मैं बता सकूं। तो अभी इसको खोलते हैं और ये बॉक्स ऐसा टूटा हुआ सा ही आया था, क्योंकि कैरियर के अंदर ये कागज़ का होता है, तो बॉक्स ये कोई बड़ी बात नहीं है, फट जाता है। और इसके अंदर से ये देखिए, ये spirit level है और ये spirit level जो कि आप देख रहे हैं, इसमें तीन पारे होते हैं जिसको आप बबल्स भी बोलते हैं। और दोस्तों इसकी जो लंबाई होती है वो 8 इंच है और इसकी जो हाइट है वो लगभग ढाई तीन इंच के लगभग है। हालांकि मैंने इसको मापी नहीं है, तो आप देख सकते हो, और समथिंग ढाई तीन इंच ही की है। और यहाँ पे इसके साथ में ये तीन, इसके साथ में इसके सेल दिए गए हैं, बैटरी जो इसके साथ में तीन फ्री है। और इसकी जो रेट है वो Amazon पे आपको seven hundred forty eight rupees में ये मिलेगा। और हालांकि एक दो साल पहले ये प्रोडक्ट आपको Amazon पे दो हज़ार टू थाउजेंड रुपीज़ यानी दो हज़ार रुपये में मिल रहा था, लेकिन अभी डिस्काउंट होने की वजह से ये सेवन हंड्रेड फोर्टी रुपीज़ में ये मिल रहा है। और इसके साथ में तीन बैटरी आपको ये फ्री मिल रही है, जो कि आप बाद में यूज़ कर सकते हैं। पहले इसके अंदर यहाँ पे इसके अंदर बैटरी ऑलरेडी इसके अंदर है, जो कि ख़राब होने के बाद में यही यूज़ कर सकते हैं। और बाद में भी यदि ख़राब होती है तो आप आसानी से जो वॉच और टॉर्च वगैरह की जो दुकान होती है वहाँ पे आप इस ये बैटरी आप ले सकते हैं। इसमें जो मेन फीचर्स होते हैं वो बबल्स आ ही गए और एक यहाँ इधर पिछली साइड मेजर लाइट होती है, ये देखिए, जो ये समथिंग आठ फीट की इसमें मेजरमेंट टेप है। और ये इसका यहाँ पे बटन दिया गया है जो ऑटो पुश है, ऐसे करते ये ऑटोमेटिक अंदर चली जाती है। और इसका जो मेन इसका यूज है वो है इसकी लेज़र लाइट। लेज़र लाइट में आप ये तीन एंगल पे काम करती है, हॉरिजॉन्टल और राइट एंगल और स्ट्रेट लाइन में। तो ये इसकी लेज़र लाइट है, जैसे मैं इस यहाँ से ये ऑन ऑफ होती है, ये से देखिए ये ऑन ऑफ हो गई है, ऐसे ऑफ हो जाएगी। और इसमें जो एंगल दिए गए हैं, ये एंगल यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये इसको ऐसे ऊपर नीचे ऐसे करना होता है ताकि ये इसका जो राइट एंगल और स्ट्रेट लाइन है उसका जो मोड है वो चेंज हो जाता है। ये आगे मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसको कैसे यूज करना है। और नीचे स्टीलनेस स्टील की इसकी मेजर टेप है, एक बॉडी है, तो काफ़ी मजबूत है दोस्तों। और इससे पहले भी मेरे पास थी, लेकिन वो दुबई से मंगाई हुई थी, तो अभी वो ख़राब हो गई है। इसके लिए मैंने ये मंगाई है Amazon से। और मेरे हिसाब से ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। ये सभी को, सभी मिस्त्री लाइन जो कंस्ट्रक्शन लाइन है, वो लोग कंस्ट्रक्शन लाइन में फर्नीचर है, जो कंस्ट्रक्शन वाले हैं, पीओपी वाले हैं, तो सबके पास ये मिस्त्री और ठेकेदार के पास ये लेज़र लाइट होना ज़रूरी है। क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि साइड पे अपन जैसे टाइल लगाते हैं तो एक्चुअली क्या होता है, साइड पे लेवल पाई अपन कभी-कभी नहीं होती है, तो उस टाइम पे ये जो लेज़र लाइट बहुत काम करती है। जैसे ही बड़ी दीवार होती है या बाथरूम अपन लगा रहे होते हैं तो उस टाइम क्या होता है कि ये इस लेज़र लाइट को अपन सेट करके और अपन बिना लेवल निकाले ही, क्योंकि ये लेवल फिक्स कर देती है, तो उस लेवल के हिसाब से अपन टाइल लगा सकते हैं। तो एक तो मिस्त्री की बचत हो जाती है और सॉरी मज़दूर की बचत हो जाती है, प्लस टाइम भी वेस्ट नहीं होता है। तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है और आपको यूज करना चाहिए और इसको मंगाना चाहिए। और मैं भी इसको पिछले दस साल से यूज़ कर रहा हूँ। हालाँकि ये तो अभी मंगाई है मैंने, इससे पहले मैं दुबई की यूज़ करता था जो कि अभी ख़राब हो गई है। तो आगे मैं इसको आपको बताता हूँ। जैसे इसका जो मेन यूज़ है इसका इस लेज़र लाइट का है तो ये कैसे काम करता है और कैसे आपको सेट करनी है ये जानना आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि ज़्यादातर लोग इसको मंगा तो लेते हैं लेकिन इसको यूज़ करना नहीं आता है। तो सबसे बड़ी बात यही होती है कि इसको आपको यूज़ करना आना चाहिए। तो जैसे मैं आपको बताता हूँ, इसको यहाँ से आपको ओपन कर लेना है और इसको अभी आप देख रहे हैं, ये ये देख रहे हैं, ये ले, ले, लेज़र लाइट को मैंने यहाँ पे फिक्स कर दिया है। और आप ये देख रहे हैं, ये forty five degree sorry nine degree पे ये राइट एंगल हो गया है। तो अभी ये एक लेवल का निशान हो गया है और प्लस ये खड़ा निशान हो गया है, यानी राइट एंगल का निशान हो गया है। तो ये आपको लेवल मिल चुकी है और या इस लेवल से आप टाइल स्टार्ट कर सकते हैं। अभी एक चीज़ इसमें मेन जो सोचने वाली और समझने वाली है वो ये है कि ये जो spirit level है इसको इसको आपको ऐसे लेवल रखना है। लेवल रखने का मतलब ये है कि जैसे आप इसको, ये लेवल नहीं रहेगी, ऐसे ऐसे आड़ी टेढ़ी थोड़ी बहुत भी हो जाएगी। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये राइट एंगल, जैसे मैं इसको थोड़ा सा आपको करके बताता हूँ। जैसे इसका एंगल ये देखिए, ये थोड़ा मैं इसको आड़ा और तिरछा कर रहा हूँ, यानी ये यदि spirit level आपकी लेवल नहीं रहेगी तो कहने का मतलब जो ये निशान है राइट एंगल का, ये भी आपका आउट हो जाएगा। तो सबसे पहले ज़रूरी बात यह है कि इस लेज़र लाइट को आपको यहाँ पे लेवल रखना है। अब लेवल जिस चीज़ पे आप ये लेवल रखेंगे तो वो लेवल है या नहीं, उसके लिए आपके पास ऑलरेडी ये लेवल है, तो इसे आप चेक करके और इस चीज़ को आप फिक्स कर लीजिए और इसको इसके ऊपर लेवल में रख के और फिर ऑटोमेटिक आपको इधर लेवल देखने की ज़रूरत नहीं है, आपका राइट एंगल ऑटोमेटिक लेवल में आ जाएगा। दूसरी एक मेन चीज़ ये है कि जैसे आप देख रहे हैं अभी आपको ये निशान, मैं इस दीवार से लगभग तीन फीट की दूरी पे हूँ और आप देख रहे हैं कि ये निशान भी लगभग तीन फीट की का ही है। तो अभी समझ लीजिए आपकी बड़ी दीवार है तो आप सोच रहे होंगे ये तो प्रॉब्लम हो गई। तो इसके लिए ये लेज़र लाइट क्या काम करती है कि इसको जैसे जैसे आप नज़दीक लेके जाते हैं तो ये बारीक होता जाता है, ये जो मार्किंग है ये एकदम बारीक होती जाती है। और यदि आप इसको जैसे जैसे दूर लेके जाएंगे तो ये मार्किंग बड़ी होती जाएगी। कहने का मतलब ये है कि यदि आपकी बड़ी दीवार है दस फीट या पंद्रह फीट या बीस फीट, तो उसके हिसाब से इस spirit level को आप दूर आपको सेट करना है एकदम लेवल जगह पे।
तो आप समझ ही गए, ये राइट एंगल हो गया। अब इसका एक ये जो स्ट्रेट लाइन है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये हॉरिजेंटल लाइन है, जैसे आपको दीवार पे सीधी ही लाइन आपको देखनी है, राइट एंगल नहीं देखना है कि आपके जो हॉरिजेंटल लाइन है वो सीधी है या नहीं है, तो उसके लिए आप ये इसको इसको आप ये जो बटन दिया गया है इसको आप ऊपर नीचे करके हॉरिजेंटल और स्ट्रेट लाइन और राइट एंगल, ये तीनों मोड इसके अंदर दिया हुआ है। बहुत बढ़िया फीचर है दोस्तों। तो इसके हिसाब से आप इसको सेट कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये छोटा एक बारीक लाइन आ गई, स्ट्रेट लाइन, राइट एंगल, इस प्रकार से। तो इसको आप इस प्रकार से यूज कर सकते हैं। तो ये ये था एक छोटा सा और बढ़िया इसकी स्टेनलेस स्टील की बॉडी है, लोखंड की बॉडी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है और एकदम बढ़िया प्रोडक्ट है। और ऑन ऑफ का बटन ये हो ही गया, ये पीछे मेजरमेंट है, ये पुश का बटन है। तो और कोई बड़ी बात इसमें जानने वाली और पहचानने वाली नहीं है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है, आपको इसको यूज़ करना चाहिए और अमेज़ोन से बाय करना चाहिए। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना, ताकि उनको भी मालूम चले कि ये प्रोडक्ट से अपन यूज करके और अच्छी क्वालिटी अपन काम में कर सकते हैं। तो एक ये छोटा सा वीडियो था दोस्तों। तो तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ दोस्तों, ये Amazon पे यदि बाय करने में आपको तकलीफ़ हो या फिर आप को कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपकी ज़रूर हेल्प करूँगा। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye, take care, good bye.